नमस्कार, आप bole bharat देख रहे हैं। मैं हूं राज मोहन तिवारी। बिहार में स्थानीय प्राधिकार कोटे के 24 सीटों पर एमएलसी के चुनाव होने वाले हैं। 4 अप्रैल को मतदान होना है और इसी को लेकर अब राजनीतिक दलों के जो तमाम प्रत्याशी हैं वो आपको धरातल पर अपने वोट इकट्ठा करते नजर आएंगे। दानापुर से यह तस्वीर हमारे सामने आई है, जहां पर पटना से आरजेडी के एमएलसी उम्मीदवार कार्तिकेय सिंह द्वारा कार्यक्रम आयोजित कराया गया था और इस कार्यक्रम में आरजेडी के तमाम बड़े नेता शामिल हुए थे। पटना के प्रभारी स्थानीय प्राधिकार क्षेत्र के भोला यादव, वरिष्ठ नेता श्याम रजक, दानापुर से आरजेडी के विधायक Ritlal Yadav भी शामिल हुए हैं। लेकिन इस तस्वीर को जरा आप गौर से देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि इस पटना के सीट पर आरजेडी अपने जीत को लेकर आश्वस्त नहीं हो सकती है, क्योंकि इस कार्यक्रम में कुछ तस्वीरें ऐसी निकलकर सामने आई हैं जो आरजेडी के सामने समस्याएं खड़ी करती दिखाई दे रही हैं। क्योंकि Ritlal Yadav दानापुर से विधायक, 2015 में स्थानीय प्राधिकार से एमएलसी चुने जाने वाले, इस सीट पर कार्तिकेय सिंह की उम्मीदवारी को लेकर कुछ खासे खुश नजर नहीं आ रहे हैं। उनकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जब वो इस कार्यक्रम में शामिल होने पहुंचे थे। उस दौरान जब उन्हें माला पहनाने की कोशिश कार्यकर्ताओं के द्वारा की गई तो उन्होंने माला पहनने से इनकार कर दिया। और उसके बाद एक और तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, जब मंच पर उन्हें गुलदस्ता देकर सम्मानित किया जा रहा था तो उन्होंने गुलदस्ता लेने से भी इनकार कर दिया। और फिर जब आरजेडी के एमएलसी उम्मीदवार कार्तिकेय सिंह उन्हें आरजेडी का गमछा देकर सम्मानित करने का प्रयास कर रहे थे तो उन्होंने गमछा लेने से भी इनकार कर दिया। और कहा तो ये भी जा रहा है, जो हमारे सहयोगी अभिषेक वहां पर मौजूद थे, उन्होंने हमें बताया कि पहले तो Ritlal Yadav ने मंच पर कुछ भी बोलने से ही इनकार कर दिया। कभी सोते नजर आए, कभी फोन पर बात करते नजर आए। ऐसा लग रहा था कि वो कार्यक्रम में उपस्थित तो हुए हैं लेकिन उनका मन जरा भी इस कार्यक्रम में लग नहीं रहा था। खबर आपको पहले मिली होगी कि Ritlal Yadav इस फेरे में लगे थे कि उनके भाई पिंकू यादव को आरजेडी से एमएलसी का टिकट इस बार पटना के क्षेत्र से दिलाया जाए, लेकिन अनंत सिंह के करीबी कार्तिकेय सिंह, जिन्हें मास्टर साहब भी लोग कहते हैं, उन्हें आरजेडी ने टिकट दिया, यानी अपना उम्मीदवार बनाया। और उसके बाद नाराजगी Ritlal Yadav की सामने आ रही थी, लेकिन आज खुले मंच पर Ritlal Yadav ने जिस प्रकार से कई चीजों को लेकर अनदेखा करने का प्रयास किया या कार्यकर्ताओं की जो उन्हें सम्मानित करने की कोशिश थी उसे भी दूर होते नजर आए। ऐसे में कई चीजें साफ तौर पर स्पष्ट होती नजर आ रही हैं कि Ritlal Yadav नाराज हैं, कार्तिकेय सिंह को उम्मीदवार बनाए जाने से खासे नाराज हैं। और कहा यह भी जा रहा है कि इस बार एमएलसी की लड़ाई तीन उम्मीदवारों के बीच में है पटना की। एक तो जेडीयू के वाल्मीकि सिंह हैं, एक तरफ आरजेडी से कार्तिकेय सिंह हैं और निर्दलीय लल्लू मुखिया भी मैदान में हैं। 2015 में लल्लू मुखिया ने कहा जाता है कि पर्दे के पीछे से Ritlal Yadav की मदद की थी, कहीं ऐसा ना हो कि Ritlal Yadav अपना एहसान इस बार 2022 के विधान परिषद के इस चुनाव में चुका दें और शायद कार्तिकेय सिंह जो कि आरजेडी के एमएलसी उम्मीदवार हैं उन्हें बड़ा नुकसान झेलना पड़े। आरजेडी अपने तमाम उम्मीदवारों की जीत को लेकर अपने विधायकों को आश्वस्त कराने का प्रयास कर रही है, उन्हें मंच पर लेकर तो आ जा रही है, लेकिन क्या जो भीतरघात की लड़ाई है उससे वो बच पाएगी, ये बड़ी समस्या उसके सामने है। और आज मंच पर Ritlal Yadav ने जिस प्रकार से व्यवहार किया, निश्चित तौर पर Tejashwi यादव, लालू प्रसाद यादव या आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के सामने बड़ा सवाल जरूर खड़ा रहेगा कि क्या पटना के इस सीट पर आरजेडी के उम्मीदवार को Ritlal Yadav मदद करेंगे। बड़ा सवाल है आरजेडी के सामने। अब देखना होगा कि आगे क्या कुछ हो पाता है। अब बने रहिए Bole Bharat के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।